तंदूरी सोया चाप खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन जब घर में बनाते हैं ना तो बाज़ार जैसा नहीं बनता है, वो स्वाद नहीं आता है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैंने कुछ खास टिप्स के साथ इस सोया चाप को बनाया है और इसमें ना ही मैंने तंदूर का इस्तेमाल किया है और ना ही ओवन का। गैस चूल्हे पे बनाएंगे और स्वाद बिल्कुल स्मोकी, वही तंदूर वाला आएगा।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
सोया मसाला चाप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा किलो सोया चाप लिया है। ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है, चाहे तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। और ये प्लेन वाला सोया चाप है, इसी से tandoori chaap बनाया जाता है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। सोया चाप को यहाँ पे आपको डीप फ्राई करना है। तो तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और जैसे ही मैंने डाला तेल में अच्छा बबल्स आ रहा है, इसका मतलब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। गैस का आंच मीडियम कर दें और इसे आपको तब तक नहीं छूना है जब तक कि ये नीचे से हल्के से सिक ना जाए। जब ये नीचे से हल्के से सिक जाएंगे तब आप इसे पलट लें। तो ये देखिए कितनी आसानी से पलट जा रहा है। डालने के तुरंत बाद इसे पलटेंगे तो ये आप कढ़ाई में चिपके रहते हैं तो अच्छे से पलट नहीं पाएंगे, टूट से जाएंगे। अच्छा, इसे तलते समय ध्यान रखिएगा कि आपको इसे मीडियम आंच पे ही तलना है। तेज़ आंच पे तलेंगे तो ये अंदर तक अच्छे से पक नहीं पाएंगे। तो चाप यहाँ पे हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है, इसके ऊपर एक हल्का सा सुनहरा कलर आ गया है। इस स्टेज पे आपको चाप को कढ़ाई में से निकाल लेना है। अब आप इसे हल्का सा ठंडा कर लें। उसके बाद क्या करें कि इसका स्टिक निकाल दें। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से इसका स्टिक निकल जाता है। चाहे तो आप इसे तलने से पहले भी इसका स्टिक निकाल के इसे फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे सोया चाप का स्टिक निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। ध्यान रखिएगा कि पीसेस बहुत ज़्यादा बड़े नहीं रखेंगे, नहीं तो जब हम इसे मैरिनेट करेंगे तो मसाले अच्छे से इसके अंदर तक नहीं जाएंगे। अब आपको यहाँ पे डालना है दही। तो मैंने यहाँ पे गाढ़ी वाली दही का इस्तेमाल किया है। अगर दही पतली है तो आप उसे कपड़े में डाल के दबा दें और उसका जितना एक्स्ट्रा पानी है निकाल लें। उसके बाद आप दही का इस्तेमाल करें, क्योंकि दही में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने पूरा 200 ग्राम दही का इस्तेमाल किया है। अब आपको यहाँ पे डालना है एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है। इसी के साथ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। अब बारी आती है इसमें चाट मसाला की। तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप चाट मसाला डालिएगा, बहुत अच्छा चटपटे का टेस्ट आता है इससे।
एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैं तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। स्वाद के अनुसार नमक डाल दें तो एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाला है। आधा कटोरी यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को यहाँ पे आप चौकोर पीस में काट के डालिएगा। और आधा कटोरी आपको डालना है यहाँ पे प्याज। प्याज को भी आप चौकोर पीस में काट के डालिएगा। उसके एक एक जो लच्छे होते हैं ना वो निकाल दीजिएगा। उसके बाद आप इन सभी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो सारे मसाले यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब आपको मार्केट की तरह टेक्सचर देने के लिए थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर यहाँ पे डालना है। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो उसके बगैर भी इसे बना सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपको एक चम्मच बेसन का इस्तेमाल करना है। बेसन बाइंडिंग का बहुत अच्छा काम करती है और बेसन का इस्तेमाल हम इसमें इसीलिए करते हैं ताकि जो मसाले हैं वो सोया चाप के ऊपर अच्छे से कोट हो जाएं। तो सभी चीज़ें यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो लास्ट में मैं यहाँ पे दो चम्मच तेल डाल रही हूँ। तेल डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए फ्रिज में रख दें। ध्यान रखिएगा कि इसे आपको फ्रिज में रखना है, डीप फ्रीज़र में नहीं रखना है। इससे क्या होगा कि जो मसाले हैं उन मसालों का जो फ्लेवर है वो सोया चाप के अंदर तक अच्छे से चला जाएगा। समय नहीं है तो आप इसे तुरंत भी बना सकते हैं। अब आप गैस के ऊपर एक स्टैंड रख लें और उसके ऊपर सोया चाप, प्याज, शिमला मिर्च जो हमने रखा था मैरिनेट करके वो रख देंगे। गैस का आंच बिल्कुल धीमा रखेंगे। अच्छा, जब भी कभी आपने तंदूरी सोया चाप मार्केट में खाया होगा ना, तो वो सीख में ही इन सभी चीज़ों को लगा लेते हैं, उसके बाद सेकते हैं। लेकिन हर किसी के घर में सीख नहीं होता है, तो वैसे में क्या करें, ये बहुत ही आसान सा ट्रिक है। जाली वाला स्टैंड हम सभी के घरों में होता है, तो हम स्टैंड के ऊपर रख के धीमी आंच पे इसे चारों तरफ से घुमाते हुए सेक लेंगे। बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है और बिल्कुल मार्केट जैसा ये तंदूरी सोया चाप बनके तैयार होता है। क्योंकि सोया चाप को हमने पहले ही डीप फ्राई कर लिया है, प्याज और शिमला मिर्च बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। अच्छा, अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमने सोया चाप को डीप फ्राई किया था तो इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल होता है, तो जो हम मार्केट का सोया चाप खाते हैं ना, वो भी डीप फ्राई करके इसी प्रोसेस से बनाते हैं, तो कभी-कभी तो तेल चलता है। तो सोया चाप यहाँ पे हमारा अच्छे से सिक गया है और इसमें अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर भी आ गया है। चाहे तो यहाँ पे आप एक सोया चाप खा के टेस्ट करके भी देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इन सभी को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। और ये हमारा तंदूरी सोया चाप बनकर तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। अभी हम इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट देने के लिए। चाहे तो आप इसे ऐसे भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे डालना है बटर। तो बटर को पहले आप थोड़ा सा गर्म कर लीजिएगा ताकि वो मेल्ट हो जाए, उसके बाद आप डालिएगा। तो दो चम्मच यहाँ पे मैंने बटर डाला है।
एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप चाट मसाला डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको इसमें डालना है फ्रेश क्रीम। अच्छे से डालिएगा फ्रेश क्रीम। और यहाँ पे मैंने amul का फ्रेश क्रीम इस्तेमाल किया है। जैसे ही आप इसे मिक्स करेंगे ना, आहा, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आएगी और बिल्कुल मार्केट जैसा ये सोया चाप आपको दिखेगा। आपको खुद भरोसा नहीं होगा कि इसे आपने घर में बनाया है। और ये लीजिए, आपके लिए सोया चाप तैयार है गर्मा गर्म खाने के लिए। और इसका आनंद तभी आएगा जब आप इसे गरम-गरम एंजॉय करेंगे। इसके साथ मैंने सर्व किया है थोड़ा सा प्याज और पुदीना और हरी धनिया की तीखी चटपटी चटनी। तो इसे देख के आ रहा है ना आपके मुंह में भी पानी? भाई मुझसे तो बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो मैं चलती हूँ इस तंदूरी सोया मसाला चाप का आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी बनाने में कोई भी समस्या है तो आप मुझसे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।